Student back to back classes फिर से शुरू हो गई हैं, ठीक है। कल हम बात कर रहे थे चैप्टर वन की, तो चैप्टर वन हमारा क्लियर हो चुका था, जिसमें हमने पूरा अपना सिलेबस समझा था कि हमारा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या सिलेबस है, हमारे पास अगर जो इलेवन के स्टूडेंट हैं उनके पास क्या क्या सब्जेक्ट होंगे, और कल हम अपना चैप्टर वन फिनिश कर चुके थे, उसमें और कोई ज़्यादा नहीं था, ठीक है। बात करते हैं चैप्टर टू की, तो चैप्टर टू का नाम है हमारा व्यावसायिक संगठन का अर्थ, क्षेत्र, प्रकृति तथा महत्व। मतलब क्या, इंग्लिश में बात करें तो meaning, scope, nature and importance of business organisation. मतलब क्या, जो व्यावसायिक संगठन हमारा पास जो सब्जेक्ट है उसके क्या-क्या क्षेत्र होते हैं, उसका पहले मीनिंग क्या होता है, उसकी कितनी पकड़ है, कितनी पहुँच है उसकी, एक्चुअल में वो क्या है और उसकी क्या हम इम्पोर्टेंस देते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। तो वो इस चैप्टर में हम पूरा समझेंगे। तो मैंने इसमें पूरा एक फॉर्मेट समझाया है, फॉर्मेट अच्छे से समझेंगे क्या कि व्यावसायिक संगठन के अंतर्गत मनुष्य के कार्यों को दो भागों में बांटा गया। दो भागों में बांटा गया। Under the business organisation human activities have been divided into two parts. वो टू पार्ट्स कौन कौन से हैं वो समझेंगे कि टू पार्ट्स कौन से हैं। नीचे आपको दिया है मानवीय क्रियाएं, ठीक है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ दी हैं कि कौन कौन से वो टू पार्ट्स होते हैं। तो फर्स्ट पार्ट आता है हमारा अनार्थिक क्रियाएं, ठीक है, और सेकंड पार्ट आता है हमारा आर्थिक क्रियाएं, ठीक। अब इससे पहले थोड़ा सा अपने ऐसे ही समझेंगे कि अनार्थिक क्रियाएं क्या होती हैं और आर्थिक क्रियाएं होती हैं, और इंग्लिश में बात करें तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं। देखो, सिर्फ इतना सा फंडा याद रखो कि नॉन इकोनॉमिक वो एक्टिविटीज़ होती हैं जिनका मोटिव पैसा कमाना नहीं होता। आ आ गया, नॉन आ गया, मतलब मैं इसमें पैसा नहीं कमाता हूँ, ठीक है। इकोनॉमिक की बात करूँ, आर्थिक की बात करूँ तो इसमें क्या होता है, इनका मेन मोटिव क्या होता है, पैसा कमाना होता है, चाहे वो कैसे भी कमाया जाए, चाहे नौकरी करके, चाहे अपने बिजनेस से, चाहे किसी भी काम को करके, ठीक है। तो अनार्थिक क्रियाएं क्या होती हैं, जिनका पैसा कमाना उद्देश्य नहीं होता, ठीक है। उसमें कौन कौन से पॉइंट हैं। अब मैं कोई भी अगर इंसान समाज की सेवा करता है, अब उसे पैसा मिले ना मिले तो इसलिए तो नहीं करता वो समाज की सेवा, ठीक। सेकंड पॉइंट क्या है, देशभक्ति। जितनी भी देशभक्ति की जाती है उनका कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो विदाउट प्रॉफिट या विदाउट सैलरी के भी काम करते हैं देशभक्ति के लिए, ठीक। दान करते हैं तो भाई हमें जब दान करते हैं तो पैसा तो मिलेगा नहीं उसके अकॉर्डिंग में, तो वो क्या होती है, सब नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं। कोई माँ बाप अपने बेटे से प्यार करते हैं या बेटा किसी से प्यार करता है तो वो क्या है, लव है, तो उसका मतलब ये थोड़ी है उसे पैसे मिलना प्यार करने के, ऐसा तो नहीं होता, ठीक है। तो वो होती है हमारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ठीक है। अब आते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को तीन पॉइंट में डिवाइड करा है। क्या, फर्स्ट पॉइंट है व्यवसाय, इंग्लिश में बात करूँ बिजनेस, ठीक। बिजनेस मतलब क्या कि अब इकोनॉमिक में मेन मोटिव क्या होता है, पैसा कमाना होता। तो वो कैसा कमाऊँ, या तो मैं अपना खुद का मेरे पास व्यवसाय हो, या मेरा पेशा हो, या मैं किसी के अंडर में काम करता हूँ, सेवा करता हूँ किसी की, ठीक। व्यवसाय में क्या क्या काम, मेरी खुद का इंडस्ट्री खड़ी हुई हो या मैं खुद का किसी चीज़ का मालिक हूँ, ठीक है। पेशा क्या होता है, मेरा प्रोफेशन क्या है, जैसे डॉक्टर होता है, एक पेशा है ये, ठीक। कोई भी एक पहुँच होती है उसे हम पेशा बोलते हैं या प्रोफेशन बोलते हैं, ठीक। डॉक्टर एक क्या होता है, प्रोफेशन होता है, एडवोकेट भी एक प्रोफेशन होता है, और अपने आप में सी ए चार्टेड अकाउंटेंट जो अकाउंट से रिलेटेड होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे प्रोफेशन होता है, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट आता है सेवा। सेवा में क्या है कि कोई मैं उद्योग है, किसी फैक्ट्री में मैं काम करता हूँ तो वो क्या है, मेरी सेवा है, मैं मेरा मेन मोटिव क्या है, पैसा कमाना, ठीक। सेकंड पॉइंट है नौकरी। नौकरी करता हूँ किसी के अंडर में तो वो क्या है, मेरा पैसा कमाना, ठीक है। तो दो मतलब थे ह्यूमन एक्टिविटीज़ में, कौन-कौन से, अनार्थिक और आर्थिक, ठीक है। इसका मैंने आगे मीनिंग भी दिया है इंग्लिश और हिंदी में, उसे भी समझेंगे एक बार, ठीक है। टोटल मीनिंग ये दिया है, दोनों ही लैंग्वेज में यूज़ दिया है। इन वीडियो को पॉज करके आराम से इसे अच्छे से नोट कर लेना। मैंने लैंग्वेज बहुत इजी यूज़ करी है यहाँ पर, कोई टफ लैंग्वेज नहीं है, आसानी से अगर देखोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अनार्थिक क्रियाओं के लिए क्या लिखा है मैंने कि जिन क्रियाओं का संबंध धन कमाना नहीं होता है, जिनका मेन मोटिव पैसा कमाना नहीं होता, उन्हें क्या बोलते हैं हम, अनार्थिक क्रिया बोलते हैं। जैसे क्या, अगर हम पूजा करेंगे तो पैसा नहीं मिलेगा हमें, ठीक है, देशभक्ति है, प्रेम आदि। इंग्लिश में बात करें works that are not related to money, मतलब क्या वो सभी काम जिनका रिलेशन मनी से नहीं होता, उसे क्या बोलते हैं हम, नॉन मॉनेटरी वर्क्स या फिर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ठीक है। जैसे क्या टू प्रे या पेट्रोटिज्म या लव, ठीक। सेकंड पॉइंट दिया है आर्थिक क्रियाएं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, ठीक। वे क्रियाएं जो धन प्राप्ति के उद्देश्य से की जाती हैं उन्हें आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। मतलब क्या, जिनका मेन मोटिव क्या होता है, अर्न प्रॉफिट या फिर अर्न मनी, जो पैसा कमाने के उद्देश्य से काम करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में डालते हैं उन इंसानों को या उन मानवीय क्रियाओं को, ह्यूमन एक्टिविटीज़ को, ठीक है। जैसे क्या कि फर्स्ट पॉइंट है अध्यापक द्वारा बच्चों को पढ़ाना। जब कोई टीचर किसी भी स्टूडेंट को पढ़ाएगा तो उसके अकॉर्डिंग में क्या लेता है, वो फीस लेता है, ठीक है। तो क्या है ये इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। दर्जी द्वारा कपड़े सिलना, जब दर्जी के पास कोई बच्चा जाएगा या कोई भी इंसान जाएगा तो उसके बदले पैसा लेगा तभी तो सिलेगा वो, अदरवाइज सिल नहीं सकता। तो वो क्या है, वो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, ठीक है, जिनका मेन मोटिव क्या होता है, पैसा कमाना होता है, ठीक। इसके बाद करते हैं नीचे कि व्यावसायिक संगठन का अर्थ। नेक्स्ट पॉइंट बनता है हमारा व्यावसायिक संगठन का अर्थ, ठीक है, मीनिंग ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। देखो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैंने कल भी आपको समझाया था कि क्या होता है, कि कैसे काम को करना है, किस तरीके से करना है, बिजनेस कैसे चलाना है, कैसे उसकी ग्रोथ करनी है, कैसे अपनी इनकम को बढ़ाना है, क्या-क्या वो काम करने हैं जो बिजनेस में मैं करके आगे पहुँच सकता हूँ, एक अच्छी सक्सेस रिसीव कर सकता हूँ, ठीक है, एक अच्छी मोटी कमाई कर सकता हूँ, ठीक है। तो वो सब किस में होता है, हमारा मीनिंग ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में होता है, ठीक। तो क्या है, अगर मैं हिंदी में बात करूँ तो व्यावसायिक संगठन दो शब्दों से मिलकर बना है, व्यवसाय प्लस संगठन। तो पहली बात क्या कि जब तक हमें उसका मीनिंग ना पता हो तब तक हम वो कुछ काम नहीं कर सकते, ठीक है। इसलिए हम अपनी लाइफ में जब भी कोई काम शुरू करेंगे तब भी उसे पहले समझेंगे, उसे सोचेंगे, फिर उसके बाद शुरू करेंगे। जब हमें किसी चीज़ का मतलब ही नहीं पता हो तो उस काम को हम वहाँ शुरू नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आज सिर्फ इतनी ही बनी है। कल से मैं इसके दोनों सेंस समझाऊंगा। मैंने यहाँ पे इंग्लिश में भी दिया है कि business organisation is made up of two words, कौन कौन से, बिजनेस और ऑर्गेनाइजेशन। कि कल हम बिजनेस भी समझेंगे कि बिजनेस क्या होता है और ऑर्गेनाइजेशन अलग वर्ड आ गया इसमें, अब क्या होता है, ठीक है। दोनों को अलग-अलग समझेंगे। अभी तक तो हमारा पूरा एक साथ चैप्टर है, एक ही साथ सब्जेक्ट है, लेकिन अब हम पहले दोनों को अलग-अलग पढ़ेंगे, फिर उसको आपस में कंबाइन करके जोड़ेंगे, फिर उसे पूरा एक क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है। तो इस it is very important to have knowledge of both, मतलब क्या, इन दोनों का ज्ञान होना भी बहुत ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो ये वीडियो सिर्फ यहीं तक ही है। कल हम पूरे दोनों के बारे में पढ़ेंगे, दोनों के बारे में समझेंगे कि क्या होता है। पहले बिजनेस पढ़ेंगे, उसकी जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं, जितनी भी उसके स्कोप होते हैं, जितनी भी उसकी इंपॉर्टेंस होती हैं, मेरिट्स होते हैं, डीमेरिट्स होते हैं, वो सब हम किसमें पढ़ेंगे, बिजनेस में, और सेम एज ऐसे उसके ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये वीडियो को पॉज करके पूरा समझ लेना कि कौन-कौन सा मैंने अभी चार्ट बनाया था, वो चार्ट भी बना लेना अपने पास, और कौन-कौन सी आर्थिक क्रिया होती है मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, कौन-कौन सी अनार्थिक क्रिया होती है मतलब नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ठीक है। इन दोनों को वीडियो को पॉज करके अच्छे से लिख लेना। Okay, thank you.